डियर स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel suresh ms classes में। आज की इस वीडियो में हम आपको साबुन और साबुनीकरण के बारे में बताएंगे, जो कि कक्षा 10 यूपी बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए हम इसको आपको समझाते हैं। हेडिंग है साबुन और साबुनीकरण। अधिक अणुभार वाले वसी अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवणों को साबुन कहते हैं। तो जो साबुन होता है वह अधिक अणुभार वाला वसी अम्ल के सोडियम तथा पोटेशियम के लवण होते हैं। तो देखिए, जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं, ये दो प्रकार के साबुन हैं। जैसा दिख रहा है आपको, एक पहला है सोडियम स्ट्रेट और दूसरा है पोटेशियम स्ट्रेट। तो चलिए इसको हम क्रम से अच्छे से समझाते हुए आपको चलते हैं। तो पहला इसमें सोडियम स्ट्रेट, इसका जो सूत्र होता है सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ एन ए, एन ए क्या है? सोडियम है। अब यहाँ पे इसको जो है हम क्या कहते हैं? कठोर साबुन। इसको क्या कहते हैं? कठोर साबुन कहते हैं। अब कठोर साबुन का क्या है? जिस साबुन का प्रयोग हम जो है कपड़े को धोने के लिए करते हैं उसे कठोर साबुन कहते हैं। जैसे घड़ी हुआ, सर्फ एक्सेल हुआ, रिन हुआ, ये सब साबुन जो है कठोर साबुन की श्रेणी में आते हैं, जिसका प्रयोग हम जो है कपड़े धुलने के लिए करते हैं। उसके बाद दूसरा है पोटेशियम स्ट्रेट। पोटेशियम स्ट्रेट, इसका जो सूत्र है सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ के, के यहाँ पे क्या है? पोटेशियम है। तो यहाँ पे इसको हम जो है पोटेशियम स्ट्रेट को जो है मृदु साबुन कहते हैं। अब मृदु साबुन क्या है? जिस साबुन का प्रयोग जो है हम नहाने के लिए करते हैं उसे मृदु साबुन कहते हैं। और मृदु साबुन की श्रेणी में जैसे डेटॉल हुआ, लाइफबॉय हुआ, लक्स हुआ, ये सब साबुन जो है आते हैं। इसका प्रयोग जो है हम नहाने के लिए करते हैं। तो आपको ध्यान देना है, इन दो साबुनों में अंतर इतना होता है। देखिए सूत्र सेम वही दोनों का है, लेकिन अंतर जो है सोडियम और पोटेशियम का है। अगर जिस साबुन में सोडियम घुला रहेगा, मतलब जिस, जिस साबुन में सोडियम होगा वो समझ लीजिए कठोर साबुन है, कपड़े धुलने वाला साबुन है। और जिस साबुन में पोटेशियम मिला होगा, पोटेशियम यानी कि के, तो उसे जो है हम मृदु साबुन कहते हैं, यानी वो नहाने वाला साबुन है। तो फिर से एक बार अब आपको बता देते हैं, दोनों का सूत्र सेम वही रहेगा, जैसा कि आप देख रहे हैं सी सत्रह सी सत्रह, एच पैंतीस एच पैंतीस, सी फिर सी ओ ओ ओ ओ। सिर्फ अंतर क्या है, सोडियम का और पोटेशियम का। जिसमें सोडियम रहेगा वो कठोर साबुन है और जिसमें पोटेशियम रहेगा वो क्या है, मृदु साबुन है। तो आपको ध्यान देना है, जिसमें अगर सोडियम रहेगा समझ लीजिए वो नहा, वो कपड़ा धुलने वाला साबुन है, और जिसमें जो है पोटेशियम रहेगा वो समझ लीजिए नहाने वाला साबुन है। इस तरह से हम इसको समझेंगे। अगली हेडिंग है साबुन का निर्माण। तो साबुन का निर्माण कैसे होता है? तेल जैसे नारियल का तेल, तिल का तेल या वसा के साथ NaOH अथवा KOH की क्रिया कराने पर साबुन प्राप्त होता है। तो NaOH क्या है यहाँ पे, इसको कहते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, और जो KOH है इसको कहते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो जो साबुन का निर्माण होता है इसमें तेल होता है और तेल होता है या वसा होती है। इस तेल या वसा में जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड या
पोटेशियम हाइड्रॉक्साइड को हम मिलाते हैं।
तब जाके साबुन का निर्माण होता है। तो साबुन का निर्माण कैसे करते हैं? तेल या वसा। तो तेल में जो है नारियल का तेल हो सकता है, तिल का तेल हो सकता है। इस नारियल के तेल में या तिल के तेल में जो है हम सोडियम हाइड्रोक्साइड को मिलाते हैं या, या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को मिलाते हैं। जैसे आपको साबुन बनाना है, अगर नहाने वाला साबुन बनाना है तो उसमें जो है आपको जो है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड मिलाना पड़ेगा। अगर कपड़ा धुलने वाला साबुन बनाना है तो आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाना पड़ेगा। तो क्या होगा इसमें, तेल या वसा के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया कराने पर साबुन प्राप्त होता है। इस तरह से हम साबुन बना लेंगे। तो आगे है तेल अथवा वसा के साथ क्षार की अभिक्रिया से साबुन बनने की प्रक्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। तो इसको जो है हम इस समीकरण के माध्यम से अच्छे से आपको समझाते हैं। इसी का समीकरण ये है। तो देखिए इसमें क्या लिखा है, तेल अथवा वसा के साथ, तेल अथवा वसा के साथ, यहाँ पे वसा है तो यहाँ पे तेल भी हो सकता है। तेल अथवा वसा के साथ क्षार की अभिक्रिया से, तो यहाँ पे क्षार की अभिक्रिया कराई जा रही है तेल अथवा वसा के साथ। यहाँ पे NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड ये क्षार है, तो तेल अथवा वसा के साथ क्षार की अभिक्रिया से साबुन बनने की प्रक्रिया को, यहाँ देखिए साबुन बन रहा है, तो साबुन बनने की प्रक्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। तो एक बार फिर समझ लीजिए, तेल अथवा वसा के साथ क्षार की अभिक्रिया से साबुन बनने की प्रक्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। अब चलिए हम आपको इस समीकरण को आसानी से लिखना सिखाते हैं, बस थोड़ा सा आपको इसमें ध्यान देना है। तो जैसे यहाँ पे लिखा है C H two C O O C सत्रह एच पैंतीस, बस आपको इतना याद कर लेना है। बस इसी से जो है आप पूरे समीकरण को आसानी से लिख सकते हो। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, बस देखिए अब आगे देखिए क्या लिखा है नीचे, यही जो ऊपर लिखा है वही जो है यहाँ पे आप नीचे लिख दीजिए। देखिए यही पूरा नीचे लिखा गया है, बस ध्यान देना है जो दो है इसको आप नीचे मत लिखिए। यहाँ पे देखिए दो गायब कर दीजिए, सेम यही नीचे उतार दीजिए, दो यहाँ से हटा दीजिए, ये बन गया। अब तीसरे नंबर पे क्या करना है आपको, जो ऊपर लिखे थे सेम यही फिर, फिर यही पूरा लिख देना है। बस यहाँ पे आप दो लिख दीजिए, फिर यही पूरा मतलब यानी सेम सेम ऐसे लिख देंगे, तीनों एक ही तरह होगा, बस यहाँ पे दूसरे नंबर पे दो को आपको हटा देना है। तो इस तरह से तीनों बन जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे जब एक दो तीन है, तीन ए है तो तीन जो है क्षार भी होने चाहिए, तो यहाँ पे तीन जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड होंगे, तो तीन सोडियम हाइड्रोक्साइड लेंगे। उसके बाद जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड पहले लिख चुके हैं यहाँ पे, इसके बारे में आप जान चुके ही हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे। अब ध्यान देना है, यहाँ पे लिखा है C H two O H लिखा है, तो ये कैसे आया, इसमें का जो शुरू का सी एच टू है उसको यहाँ लिख दीजिए, और इसमें का जो लास्ट ओ एच है यहाँ लिख दीजिए, इस तरह बन जाएगा। फिर जो है ये जो सी एच है इसको यहाँ लिख दीजिए, मतलब शुरू वाला इसमें का, और इसमें का लास्ट वाला ओ एच लिख दीजिए, इस तरह सी एच ओ एच हो जाएगा। इसमें का शुरू का सी एच टू यहाँ लिख दीजिए और इसमें का जो लास्ट ओ एच है यहाँ लिख दीजिए, इस तरह से ये तीनों आसानी से बन जाएंगे। अब जो शेष बचता है यहाँ लिख देंगे, जैसे यहाँ पे लिखा गया है, देखिए एक यहाँ पे देखिए सी सत्रह एच पैंतीस, सी सत्रह एच पैंतीस, सी सत्रह एच पैंतीस ये है ना, तो इसको यहाँ लिख दीजिए। उसके बाद जो है C O C O O C O O C O O A है, इसको यहाँ लिख दीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे ये सोडियम बच रहा है तो यहाँ पे सोडियम लिख दीजिए। अब देखिए इन सभी की संख्या तीन तीन है, ये भी देखिए एक दो तीन है, ये देखिए सी सत्रह एच पैंतीस तीन है। उसके बाद C O C O O C O O C O O एक दो तीन, ये भी तीन है, और उसके बाद सोडियम भी तीन है, इसलिए तीन यहाँ लिख दीजिए। तो इस तरह से जो है हम इसको आसानी से लिख सकते हैं। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।